पूरी लगन और सामर्थ के साथ करना चाहिए जैसे शेर अपने पकड़े होई शिकार को कभी नहीं छोड़ता शेर का यह गुण हमें अवश्य सीखना चाहिए और आगे ध्यान रखना सफल वेक्ति वही है जो बगुले के समान अपने संपूर इंद्रियों को सैयम में रखकर शिकार करता है एक आग्रिता के साथ अपना कारे करें तो सफलता अवश्य प्राप्त होगी अर्थार कारे को करते वक्त अपना सारा ध्यान उसी कारे की और होना चाहिए तभी हमें सफलता मिलेगी अत्यनत ठक जाने के बाद भी बोज को ढोना थंडे और गर्म का विचार कभी न करना और सदा संतोस पूरवक विचरन करना ये तीन बाते हमें गधे से सीखना चाहिए बुद्यमान व्यक्ति को कभी अपने करतवे उसे बुमुक नहीं होना चाहिए उसे अपने कारे को कभी भोज नहीं समझना चाहिए रितुओं के प्रभाव को भी अंदेखा कर देना चाहिए और संतोस के साथ रहे कर अपने कारे को करते रहना चाहिए ये तीन गुण हमें गदे से सीखना चाहिए ब्रम्म मूरत में जागना, रण में कभी भी पीछे ना हटना अपने साथियों में किसी भी वस्तु का बरावर भाग करना और स्वयम चड़ाई करके किसी से अपने लक्ष को पा लेना ये चार बाते हमें मुर्गे से सीखना चाहिए संभोग हमीशा गुपत स्थान पर करना चाहिए छिप कर चलना चाहिए समय समय पर सभी इक्षिद वस्तु का संग्रे करना चाहिए और सभी कारियों में सावधानी रखना चाहिए और किसी का भी जल्दी विश्वास नहीं करना चाहिए ये पात बाते हमें कववे से सीखना चाहिए कववा सदेवे कांत में अपनी रती क्रियाओ को करता है चालाकी से वह अपने भोजन को एकत्र करता है मन ना तो कभी आलच से करता है और ना ही आसानी से किसी पर विश्वास करता है और कुट्टे से हमें सीखना चाहिए कि बहुत भोजन करने की शक्ती रखने पर भी हमें थोड़े भोजन से ही संतुस्ट हो जाना चाहिए अच्छी नीम सोए परंतु जरा से ठक ठकाने पर हम जाग जाए अपने रक्षक से प्रेम करें और शूरता दिखाए इन छे गुणों को हमें कुट्टे से सीखना चाहिए ये जिंदी की एक मार्ग है और इस मार्ग में हम जितना सीखेंगे उतना ही आगे बढ़ेंगे आशा करता हूँ आज की वीडियो से आपको बहुत को सीखने को मिला होगा इन बातों को जरूर फॉलो किजिए अगले वीडियो में फिर मिलते हैं साइनिंग ओफ M.D.Motivation